उतनी दूर मत ब्याहना बाबा निर्मला पुतुल। परिचय। निर्मला पुतुल का जन्म 6 मार्च 1972 को दुधनी, कुरुबा, झुमका, झारखंड में हुआ था। आप बहुभाषी व्यक्तित्व की धनी है। निर्मला जी को पंजाबी, अंग्रेजी, मराठी, उर्दू के अलावा अन्य भारतीय भाषाओं का भी ज्ञान है। उनकी लिखी कविताएँ समाज की सच्चाई के बेहद करीब महसूस होती है। आप कई पुरस्कारों से सम्मानित हुई हैं। आपकी कहानी और कविताएँ बहुचर्चित रही हैं, जिसके लिए आपको साहित्य अकादमी नई दिल्ली द्वारा साहित्य सम्मान 2001 से सम्मानित किया गया। झारखंड सरकार द्वारा सन 2006 में राजकीय सम्मान से सम्मानित किया गया। सन 2008 में महाराष्ट्र राज्य हिंदी साहित्य अकादमी द्वारा सम्मानित किया गया। हिमाचल प्रदेश हिंदी साहित्य अकादमी द्वारा भी आपको सम्मानित किया गया है। उनके जीवन पर आधारित बुरु गारा नामक फ़िल्म बनी, जिसे 2010 में राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार प्राप्त हुआ। प्रमुख रचनाएँ, कविता संग्रह, नगाड़े की तरह बजते शब्द, अपने घर की तलाश में, फूटेगा एक नया विद्रोह आदि। उतनी दूर ब्याहना बाबा कविता का भावार्थ। मनुष्य के जीवन में शादी एक बहुत बड़ी घटना होती है। शादी के बारे में हर व्यक्ति के कुछ ना कुछ सपने होते हैं। नया गाँव, नया घर, ससुराल, वहाँ के नए लोग, उनके स्वभाव, अपनापन, सोच, विचार, परस्पर स्नेह भाव आदि बातों को लेकर मन में हमेशा हलचल सी मची रहती है। यह बातें कितनी भी व्यक्तिगत क्यों न हो, किसी न किसी के सामने प्रकट करनी पड़ती है। प्रस्तुत कविता उतनी दूर मत ब्याहना बाबा में निर्मला पुतुल ने एक युवती की भावनाओं का सुंदर चित्रण किया है। वह युवती अपने बाबा के सामने अपनी पसंद नापसंद व्यक्त करती है, जिसमें उसकी सोच विचार, समझदारी, वैचारिक परिपक्वता, भावनिक प्रगल्भता प्रकट हुई है। युवती की भावनाओं को अभिव्यक्त करने के लिए कवयित्री ने कविता को दो भागों में विभाजित किया है। कविता के पूर्वार्ध में नया गाँव, घर, वातावरण, भावी पति आदि के बारे में युवती की अनिच्छा या नापसंदगी प्रकट हुई है।
यहाँ युवती की सोच समझदारी देखने को मिलती है। अपने पिताजी की आर्थिक स्थिति को देखकर वह अपने बाबा के सामने इच्छा प्रकट करती है कि उसकी शादी इतने दूर नहीं करनी चाहिए कि उसे मिलने के लिए बाबा को अपनी बकरियाँ बेचनी पड़े। वह कहती है, बाबा, मुझे इतनी दूर मत ब्याह जहाँ मुझसे मिलने जाने खातिर घर की बकरियाँ बेचनी पड़े तुम्हें। युवती का प्रकृति के साथ लगाव है तथा गाँव के प्रति उसे आकर्षण है। वह पिताजी से कहती है, जहाँ पर जंगल, नदी, पहाड़ नहीं है, जहाँ सड़कों पर मन से भी ज़्यादा तेज मोटर गाड़ियाँ दौड़ती है, जहाँ ऊँचे ऊँचे मकान और बड़ी बड़ी दुकानें हो, ऐसी जगह मेरी शादी मत करा देना। आधुनिक समाज की जो लड़कियाँ अपनी शादी शहरी युवक के साथ करने के सपने देखती है, उनके लिए यह बहुत बड़ी चपराक है। वह अपने पिताजी से कहती है, जिस घर को बड़ा सा खुला आँगन नहीं, जहाँ सुबह मुर्गे की बांग सुनाई नहीं देती और शाम को पहाड़ी पर डूबता सूरज दिखाई नहीं देता, ऐसी जगह वह रिश्ता नहीं जोड़ना चाहती। शादी के समय हर लड़की के मन में एक राजकुमार होता है। कोई भी लड़की शराबी, निकम्मा, झूठा, दगाबाज, गुंडा, कामचोर, अनपढ़ ऐसे लड़के के साथ शादी के सपने नहीं देखती। प्रस्तुत कविता की युवती भी अपने बाबा से कहती है, ऐसा वर कभी ना चुनना जो शराब और हंडियों में अक्सर डूबा रहता है, जो निकम्मा है, डाकुओं की तरह मेले से लड़कियों को उठाकर ले जाता है, जो बात बात पर लाठी डंडा उठाता हो, हथियार लेकर मारने को दौड़ता है। उसका मानना है कि अगर बर्तन खराब होने पर उसे बदल दिया जाता है, उसी प्रकार शादी के बाद पति को नहीं बदला जा सकता, इसीलिए वह कहती है, कोई थारी लौटा तो नहीं कि बाद में जब चाहूँगी बदलूँगी अच्छा खराब होने पर। कुछ व्यक्ति बहुत घुमक्कड़ी होते हैं, मन चाहे जिधर भटकते हैं, घर परिवार को दुर्लक्षित करते हैं, ऐसे व्यक्ति के साथ वह शादी नहीं करना चाहती। वह कहती है, जब चाहे चला जाए बंगाल, आसाम, कश्मीर, ऐसा वर नहीं चाहिए मुझे। श्रम का महत्व युवती को पता है, इसी कारण जिन लड़कों ने कभी कोई पेड़ नहीं लगाए, फसलें नहीं उगाई, जिन हाथों ने कभी किसी का साथ नहीं दिया, ऐसे लड़कों के साथ वह शादी नहीं करना चाहती। साथ ही अनपढ़ लड़कों को भी वह नकारती है। कविता के उत्तरार्ध में युवती की इच्छा, पसंद प्रकट होती है।
वह अपने पिताजी के गाँव से बहुत दूर नहीं जाना चाहती, इसीलिए कहती है, मेरी शादी वहाँ करा देना जहाँ आप सुबह आकर शाम को पैदल लौट सको। कभी मैं दुखी होकर रोने लगे नदी के इस घाट पर तो उस घाट पर स्नान करते तुम मेरा विरह सुनकर मुझे मिलने के लिए आ सको। महुआ का लट और खजूर का गुड़ बनाकर तुम्हें संदेश भेज सकूँ। उधर से आते जाते किसी के हाथ कद्दू, कोहड़ा, खेकसा, बरबट्टी आदि भेज सकूँ। अगर दूरियाँ ना हो तो गाँव में इस प्रकार की चीजों का आदान प्रदान होना स्वाभाविक होता है। वह आगे कहती है, मेला बाजार जाते जाते कोई अपना मिल सके तो घर का, गाँव का हाल चाल बता सके, गाय की ब्याने की खबर दे सके, ऐसी जगह पर मेरी शादी करा देना। ऐसे देश में मेरी शादी करना जहाँ ईश्वर कम और आदमी ज्यादा रहते हो। शोषण मुक्त समाज हो, जहाँ बकरी और शेर एक घाट पर पानी पीते हो। अपने पति के बारे में हर लड़की के मन में कुछ अपेक्षाएँ होती है। प्रेम, अपनापन, सुख दुख में साथ, छोटी छोटी बातें पति के साथ बांटना चाहती है। कविता में भी युवती ऐसे लड़के के साथ शादी करना चाहती है जो हरदम उसके साथ रहे। जिस प्रकार कबूतर के जोड़ और पंडुक पक्षी हरदम साथ रहते हैं। पति घर बाहर खेतों में काम करते समय उसके साथ रहे और रात को सुख दुख बांट ले। जो सुरीली बांसुरी बजाता हो और ढोल मांदर बजाने में पारंगत हो। बसंत के दिनों में हर रोज जुड़े में लगाने के लिए पलाश के फूल प्यार से लेकर आए। अगर मैं भूखी रहूँ तो उसे भी खाना खाया नहीं जाए, ऐसे लड़के के साथ शादी करने की बात पिताजी से करती है। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवयित्री ने शादी के बारे में अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। शहरी आकर्षण के कारण गाँव की लड़कियाँ भी आजकल गाँव के लड़कों के साथ शादी नहीं करना चाहती। किसान की अवस्था भी आजकल बुरी है। फिर वह कितना भी संपन्न क्यों न हो, वह कितना भी कमाता हो, लेकिन आज की लड़कियाँ गाँव के साथ नाता नहीं जोड़ना चाहती। इसीलिए कविता में युवती ने गाँव की संस्कृति, गाँव का वातावरण और गाँव के लड़के के साथ शादी करने की इच्छा प्रकट कर समाज की समस्त लड़कियों के लिए विचार करने को बाध्य किया है।